उसके बाद एक संजीव पाल का क्वेश्चन आया कि gtt order सेल करने के लिए पोर्टफोलियो में पहले से शेयर होने चाहिए क्या? बिल्कुल भाई, इसमें जो है ना आपको अगर आपके पोर्टफोलियो में शेयर्स नहीं होंगे तो वो gtt order जो है ना रिजेक्ट हो जाएगा। मैं जब ट्रेडिंग करता हूँ ना Zerodha में कभी कभार, तो उसमें मैं ये चीज़ ज़रूर डालता हूँ, जैसे जिस जो लेवल पर मैंने बाय करना है उसके साथ ही मैं स्टॉप लॉस और टारगेट भी लगा कर रखता हूँ gtt order में, ताकि अगर मेरा स्टॉप लॉस या टारगेट पहले हिट हो जाए और मेरी बाइंग ना मिले तो उसमें मेरे को ये चीज़ पता चल जाए कि हाँ भाई मेरा इस लेवल पर इतने दिनों बाद मेरा स्टॉप लॉस जो है हिट हो गया। तो इस चीज़ के बारे में मैं ये अपना रखता हूँ, लेकिन हाँ वो ऑर्डर जो है ना आपका रिजेक्ट हो जाता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको जीटीटी सेल करना है तो उसके लिए स्टॉक्स आपके पोर्टफोलियो में होने चाहिए। हाँ, अगर आप Options में जाते हैं ना तो Options में आप जीटीटी वाला जो काम है ना वो Options में कर सकते हैं, बट अगर आप डिलीवरी बेस पर काम कर रहे हैं ना कैश मार्केट में, तो आपको वो स्टॉक्स जो हैं आपको पोर्टफोलियो में रखने ज़रूरी होंगे, अदरवाइज जो है आपका ऑर्डर वो रिजेक्ट हो जाएगा। I think ये संजीव भाई ने इसलिए पूछा है कि वो चाहते हैं कि जीटीटी के फीचर को यूज करके intraday कर सकें, बट सॉरी दोस्त, ये जो है ना जीटीटी वाले फीचर में जो है intraday पॉसिबल नहीं है, तो इसीलिए आपको इसमें जो है जीटीटी जो है आपको डिलीवरी बेसिस पर करना पड़ेगा। हाँ, और अगर आप intraday में करना चाहते हैं तो आप लिमिट ऑर्डर लगाकर काम कर सकते हैं।